हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे सीखने जा रहे हैं तीन स्टॉक के बारे में। यस दोस्तों, एंड बट देखा जाए तो एक बड़ा शेयर है, उससे रिलेटेड दो स्टॉक और भी जुड़ने वाले। सो बड़ा स्टॉक कौन सा है तो ऑलरेडी आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर देखने को मिल चुका है। हम लोग RELIANCE INDUSTRY के बारे में ही यहाँ पे बात करने वाले हैं। बट जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे तीन स्टॉक की बात होगी, तो सारा वीडियो यहाँ पे हम लोग इन्हीं तीनों स्टॉक को कवर करके यहाँ पे देखने वाले कि कौन से स्टॉक को सबसे ज़्यादा फायदा होने वाला है एंड कौन से स्टॉक को यहाँ पे नुकसान की बातें बोली जा रही है। उसी के साथ साथ दोस्तों, जैसे कि हम लोग हमेशा कहते हैं कि Stock Market में चलो आपके पास कोई स्टॉक है, फॉर एग्जांपल हम लोग पकड़ ही लेते हैं RELIANCE है, तो सिर्फ काम RELIANCE INDUSTRY के ऊपर फोकस रख के नहीं चलता है, इसके जो कॉम्पिटिटर्स है उनके ऊपर भी आप लोगों की नज़रें जमनी चाहिए। मतलब उनकी जो भी एक्टिविटीज़ रहते हैं, चाहे अच्छी हो या बुरी हो, वो अगर आप लोगों को पता चली सो ऑटोमेटिकली उसका इम्पैक्ट रहेगा वो इस स्टॉक के ऊपर भी ज़रूर रहेगा। सो एग्जैक्टली क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, सब कुछ ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ जाएगी, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, स्ट्रेट अवे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, सबसे पहले अगर हम लोग फॉर्मेलिटीज़ की बात करें तो RELIANCE INDUSTRY आज के दिन हम लोग कह सकते हैं ज़्यादा कोई बड़ी रैली नहीं है, लगभग एक परसेंट सवा परसेंट के आसपास की तेज़ी हम लोग को देखने को मिल रही है, जो कि देखा जाए तो RELIANCE INDUSTRY के हिसाब से छोटी सी ही लगती है। चौबीस रुपये के आसपास स्टॉक हम लोग को अप ट्रेंड आज थोड़ा सा जाते हुए देखने को मिला है। हालांकि आप सभी लोगों को पता है ये बहुत बड़े कंसल्टेशन फेज में अटका हुआ है। अगर मैं आपको इसका पाँच दिन का चार्ट पैटर्न दिखा दूँ, एक महीने का चार्ट पैटर्न दिखा दूँ, आप देख सकते हैं कोई बड़ा मूवमेंट नहीं है, एक लंबे बॉक्स में। एंड ये बॉक्स तब तक बना रहेगा जब तक अमेजॉन फ्यूचर रिटेल का पीछा नहीं छोड़ते। आप सभी लोगों को पता है जब तक ये केस चलता रहने वाला है, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान होने वाला है RELIANCE INDUSTRY को ही, क्योंकि यहाँ पे क्लैरिटी नहीं मिलेगी एंड अनसर्टेनिटी चलती रहेगी, तो बाजार को अनसर्टेनिटी पसंद नहीं है, तो ये स्टॉक एक दायरे में ही रहने वाला है एंड अच्छा खासा चल भी चुका है। सो नीचे आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं रेदर देन ऊपर जाने से रिलेटेड। बट क्या ये स्टॉक 1195 तक का टारगेट दिखाएगा, तो इससे रिलेटेड मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, जो कि आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। बहुत सारे लोग जो जल्दबाजी में रहते हैं उनको ऐसा लगा कि ये 1195 का टारगेट मैंने दिया है। इनफैक्ट मैं यही क्लियर करने आया था कि यहाँ पे मैक्वेरी ने जो टारगेट दिया है 1195 का, वो थोड़ा सा इम्प्रैक्टिकेबल क्यों है, वो भी मैंने इसी वीडियो में बताया है। सो जल्दबाजी वाले जो लोग रहेंगे वो डेफिनेटली यहाँ पे थोड़ा सा गलत यहाँ पे जा सकते हैं। अगर वीडियो कंप्लीट देखोगे तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी। सो दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे RELIANCE INDUSTRY के ऊपर देखा जाए तो यहाँ पे कोई छोटे-मोटे न्यूज़ है वो हम लोग कवर करेंगे, बट बड़ी न्यूज़ उसके कॉम्पिटिटर से हम लोगों को सुनने को मिल रही है। सो छोटी न्यूज़ कौन सी है वो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, जो कि आप लोग यहाँ पे साफ-साफ पढ़ सकते हो। RELIANCE INDUSTRY एंड बीपी, जो कि इनकी जो हम लोगों को पुरानी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती है, डील भी देखने को मिलती है। बीपी मतलब ब्रिटिश पेट्रोलियम। सो इसी से रिलेटेड आप लोग चीज़ें देख सकते हैं। RELIANCE INDUSTRY British Petroleum set to start gas production from R series. And यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इन्वेस्टमेंट की तो 40,000 करोड़ का ये सारा चीज़ें हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुका था।
सो दोस्तों आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो इनका जो ये प्लान था यहाँ पे प्रोडक्शन से रिलेटेड, गैस से रिलेटेड, वो हम लोगों को बीच में स्टॉप होते हुए देखने को मिला था just because of Covid nineteen. So वापस वो रिज्यूम होते हुए हम लोग को यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। बट जैसे मैंने कहा कि एक न्यूज़ में तो दम है, बट हम लोग कह सकते हैं कि इससे भी बड़ी न्यूज़ हम लोग को यहाँ पे और भी यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग कुछ एक्सपर्ट की यहाँ पे बात देखें तो बहुत सारे एक्सपर्ट ने ये भी कहा है कि अगर RELIANCE आपको 2000 के नीचे देखने को मिल रहा है तो आप लोगों ने यहाँ पे एक्यूमुलेट करना चाहिए। ये मेरी बात नहीं है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सपर्ट ने ये सारी चीज़ें यहाँ पे बोल दी है। सो दोस्तों जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे कभी-कभी न्यूज़ ऐसी होती है कि हमारे शेयर प्राइस में जंप आ जाता है, या फिर आप बोल सकते हैं RELIANCE INDUSTRY के शेयर प्राइस में जंप आ रहा है, बट वो खुद के वजह से नहीं बल्कि उनके कॉम्पिटिटर्स के कुछ डेटा सामने आने की वजह से। सो यही चीज़ आज भी हम लोग को देखने को मिली है। अभी RELIANCE INDUSTRY के अगर हम लोग कॉम्पिटिशन की बात करें तो ढेरों सारे कॉम्पिटिटर्स है, बट यहाँ पे जो फिलहाल की न्यूज़ है वो टेलीकॉम से रिलेटेड है। एंड टेलीकॉम में इनके जो दो मेजर कॉम्पिटिटर्स है वो आप सभी लोगों को पता है, Vodafone Idea and Bharti Airtel. So जो आज की न्यूज़ है दोस्तों ये VODAFONE IDEA से रिलेटेड, जहाँ पे आप लोगों को VODAFONE IDEA को भी फायदा होते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि आज आप कह सकते हैं VODAFONE IDEA दस रुपये के ऊपर जा चुका है। लगभग हम लोग कह सकते हैं तीन परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है। चार्ट पैटर्न भी अगर आप देखोगे तो बिल्कुल नॉर्मल चल रहा था एंड सडनली एक न्यूज़ आ गई जो कि VODAFONE IDEA को इस तरीके से हायर लेवल पे लेके जाते हुए देखने को मिली। लगभग बारह बजे के आसपास ये न्यूज़ आ चुकी थी। सो वो न्यूज़ क्या थी दोस्तों, तो आप सभी लोगों को पता है VODAFONE IDEA ये एक ऐसे फेज़ में फंसा हुआ है जहाँ पे इनको ड्यूज़ भी पे करने, ए जी आर ड्यूज़ आप सभी लोगों को पता है इंस्टॉलमेंट दस साल में उनको पे करना है। उसी के साथ साथ कंपनी को ग्रोथ में भी लेके आना है, कंपनी को प्रॉफिटेबल भी बनाए एंड शेयर होल्डर्स को रिटर्न्स भी देना है। सो इतना बड़ा टास्क यहाँ पे कंपनी तभी कर पाएगी जब कंपनी अपने जो टैरिफ रहती है उसको बढ़ा पाएगी तभी। टैरिफ मतलब हम लोग कह सकते हैं जो इनके सर्विसेज रहते, प्लान्स रहते टेलीकॉम से रिलेटेड, रिचार्जेस से रिलेटेड, वो जब तक कंपनी बढ़ाती नहीं है तब तक कंपनी को नुकसान होगा। एंड ये इससे पहले भी VODAFONE IDEA ने भी बात बोली थी एंड भारती airtel ने भी बात बोली थी। सो VODAFONE IDEA ने ये इनिशिएटिव यहाँ पे ले लिया है, उन्होंने अपने प्लान्स यहाँ पे महंगे कर दिए। हर एक प्लान महंगा नहीं किया है, उन्होंने कुछ फैमिली से जुड़ा हुए जो प्लान्स रहते हैं वहाँ पे उन्होंने पचास रुपये यहाँ पे बढ़ा दिया, बट वो पचास रुपया हम लोग को बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे मतलब बोलते हैं ना उनको एक्यूमुलेट होकर फ़ायदा पहुँचते हुए कंपनी को ही देखने को मिलेगा। सो आप देख सकते हैं VODAFONE IDEA ने यहाँ पे टैरिफ को हाइक कर दिया है। आप देख सकते हैं ऑफ इट्स पोस्टपेड प्लान जिसका प्राइस फाइव नाइन्टी एट था एंड सेवन फोर्टी नाइन के जो प्लान्स थे हम लोगों को यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ से इंक्रीज होते हुए यहाँ पे देखने को मिले हैं। सो डेफिनेटली इसका जो इम्पैक्ट रहेगा वो कंपनी के जो शेयर होल्डर है उनके लिए पॉजिटिव रहेगा, क्योंकि कंपनी का रेवेन्यू इससे यहाँ पे बढ़ने वाला है। कस्टमर की जेब ज़रूर कटेगी, हम लोग ऐसा बोल सकते हैं। सो दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि इस न्यूज़ का फ़ायदा इनके कॉम्पिटिटर को कैसे होगा, सो दोस्तों ऑब्वियसली आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे अगर एक कंपनी टैरिफ यहाँ पे मतलब कह सकते हैं उनके प्लान्स अगर बढ़ाती है सो इनके कॉम्पिटिटर्स भी ऑटोमेटिकली उनके प्लान्स यहाँ पे महंगे कर देते हैं, क्योंकि वो सिमिलर वे पे हम लोगों को सारी चीज़ें देखने को मिल जाए। सो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आज के दिन भारती airtel में भी हम लोग को अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली, लगभग तीन सवा तीन परसेंट की तेज़ी देखने को मिली।
बट और एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो भी मैं बताना चाहूँगा, जो कि RELIANCE INDUSTRY को शायद से एंड भारती airtel को भी बहुत ही अच्छा खासा फायदा दिला सकती है। सो भारती airtel इस न्यूज़ के चलते भी हम लोग को आज लगभग तीन, सवा तीन परसेंट से साढ़े तीन परसेंट के आसपास तेज़ देखने को मिला। एंड RELIANCE INDUSTRY भी हम लोग इससे पहले कवर कर चुके हैं, जो कि आप लोगों ने देख लिया, लगभग सवा एक परसेंट के आसपास तेज़ देखने को मिला है। अगर अमेजॉन से रिलेटेड अगर वो कोर्ट मैटर नहीं रहता तो शायद से हम लोगों को यहाँ पे भी एक अच्छी खासी दो परसेंट के आसपास की तेज़ी भी देखने को मिल सकती थी। बट कोई बात नहीं दोस्तों, अभी हम लोग आ जाते हैं नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर, जो कि VODAFONE IDEA से रिलेटेड ही है। सो दोस्तों VODAFONE IDEA अगर यहाँ पे देखा जाए तो बहुत सारे रिसर्चर्स रहते हैं, तो उनका ये डेटा है जो कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा। अगर आप चाहो तो यहाँ पे पढ़ सकते हो। VODAFONE IDEA may lose up to 70 million subscriber in a next 1 year. ये बात यहाँ पे फिच ने बोल दी है, मेरी खुद की बात नहीं है, आप लोग चाहो तो गूगल करके देख सकते हो। सो ये चीज़ें रहती है जो कि हम लोग कह सकते हैं। अभी 70 मिलियन अगर उनके सब्सक्राइबर या फिर आप बोल सकते हैं उनके कस्टमर्स अगर चले जाएंगे, सो उनके पास तो दो ही ऑल्टरनेटिव्स अवेलेबल है, इधर भारती airtel और RELIANCE INDUSTRY मतलब जियो का प्लेटफॉर्म। सो हम लोग जरूर कह सकते हैं दोस्तों इसके चलते भी जो फ़ायदा रहेगा वो इन दो कंपनीज को यहाँ पे रहने वाला है। सो इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको होगा, तो प्रोबेबली जियो को हो सकता है, क्योंकि इससे पहले भी जब VODAFONE IDEA के कस्टमर घटे थे तो ज़्यादा रेशो हम लोग को RELIANCE जियो की ओर जाते हुए देखने को मिला था एंड भारती airtel के ऊपर कम जाते हुए देखने को मिला था। सो ये जो डेटा है दोस्तों, इसके चलते हम लोग कह सकते हैं कि RELIANCE INDUSTRY and Bharti Airtel इन दोनों को भी फ़ायदा यहाँ पे मिलने वाला है। सो दोस्तों ये थे आज के दिन के ब्रेकिंग न्यूज़, जो कि हम लोग कह सकते हैं कि कॉम्पिटिटर्स के परफॉर्मेंस की वजह से या फिर उनके डिसीजंस के वजह से या फिर उनके न्यूज़ के वजह से आज इन दो स्टॉक्स को मतलब airtel को एंड RELIANCE INDUSTRY को भी इनडायरेक्टली फायदा होते हुए देखने को मिला है। आप लोग देख सकते हैं, देखिए 4 आवर्स अगो भारती AIRTEL share surge, मतलब भा-, भागा इसीलिए on a price hike by the VODAFONE IDEA। उन्होंने प्राइस बढ़ा दी, मतलब भारती airtel भी प्राइस बढ़ाएगा, क्योंकि वो ऑलरेडी मैंने एक बार बीच में न्यूज़ कवर की थी इससे रिलेटेड भी कि भारती airtel ने रिक्वेस्ट किया था ट्राई को भी एंड उसी के साथ साथ RELIANCE Jio and VODAFONE IDEA को भी कि हम लोगों को ये टैरिफ बढ़ाने चाहिए, प्लान्स महंगे करने चाहिए, अगर नहीं करते तो कंपनी को यहाँ पे लॉस हो सकता है। सो VODAFONE IDEA ने ये इनिशिएटिव ले लिया है क्योंकि उनके पास ऑप्शन ही नहीं था, वो कंपनी बहुत ही ज़्यादा जैसे मैंने बताया ऑब्लिगेशंस में घिरी हुई है। सो उन्होंने एक कदम उठा लिया तो भारती airtel भी हम लोग को ये चीज़ें एग्जीक्यूट करते हुए देखने को मिल गई फ्यूचर में, तो कोई भी हम लोगों को सरप्राइज होते हुए देखने को नहीं मिलना चाहिए। एंड उसी के साथ साथ RELIANCE जियो भी अगर कर देता है तो ये भी हम लोग कह सकते हैं कि उन्हीं के राह पे हम लोग को सारी चीज़ें बैलेंस होते हुए देखने को मिल सकती है। सो VODAFONE IDEA से रिलेटेड आज के दिन की बात करें सो आप लोग देख सकते हो फर्स्ट दिसंबर 25% के आसपास डिलीवरीज हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। अगर भारती airtel की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं 33% के आसपास डिलीवरीज देखने को मिल रही है। एंड अगर RELIANCE INDUSTRY की बात करें सो RELIANCE INDUSTRY यहाँ पे हम लोग आना चाहेंगे फर्स्ट दिसंबर लगभग 33% के डिलीवरीज उठाते हुए देखने को मिल रही है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि RELIANCE INDUSTRY भारती AIRTEL को VODAFONE IDEA के जो कदम उन्होंने उठाए टैरिफ से रिलेटेड, उससे यहाँ पे डायरेक्टली इनडायरेक्टली फायदा होगा। एंड जो रिपोर्ट भी सामने आई है उसके चलते भी इन दो स्टॉक्स को हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा फायदा होते हुए देखने को भी मिल सकता है। सो आया आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो भी आप लोगों को यहाँ पे पसंद आया होगा। तो वीडियो को क्लोज करने से पहले और एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, जैसे कि आज के दिन आप लोग यहाँ पे देख सकते हो तीन वीडियोस यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं। सो ज़रूर इन वीडियोस को देख लेना। यहाँ पे शायद से ये वीडियो का लिंक आप तक नहीं पहुँचा है तो सारे वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड अगर आप चाहो तो FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, जहाँ पे आप लोगों को फ्री कंटेंट में मैं आप लोगों को कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट नॉलेज देने की कोशिश करते रहता हूँ। सो इसका लिंक भी आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो आए आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।